Siddaramaiah दूसरी बार Karnataka के मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं। Congress के खिलाफ राजनीति शुरू करने वाले 75 साल के siddaramaiah Congress नेता के रूप में दूसरी बार सीएम पद की शपथ लेंगे। इस तरह Congress आलाकमान ने जमीनी नेता कहे जाने वाले सिद्धा पर दोबारा भरोसा जताया। क्या है उनकी पूरी कहानी, जानने के लिए पीछे चलते हैं जहां siddaramaiah की चुनावी राजनीति की शुरुआत हुई थी। उन्नीस सौ तिरासी के विधानसभा चुनाव से पहले Karnataka के तत्कालीन Congress मुख्यमंत्री गुंडूराव जनता के बीच अपनी लोकप्रियता खो चुके थे। जनता पार्टी का टिकट जीत की हांडी बन गया था। चुनाव से ठीक पहले siddaramaiah जनता पार्टी के दफ्तर के बाहर खड़े हुए थे। सैकड़ों दूसरे लोगों की तरह उन्हें भी अपने लिए टिकट चाहिए था। अपनी तरफ से वो पूरा जोर लगाए हुए थे। पार्टी दफ्तर के भीतर उनके टिकट की पैरवी कर रहे थे अब्दुल नजीर साहब। कहते हैं कि इमरजेंसी के दौर के बाद जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष बने दक्षिण Karnataka के कद्दावर नेता एच डी Deve Gowda ने उनके नाम पर वीटो कर दिया था। पब्लिक प्लेटफॉर्म पर Deve Gowda ने वजह गिनाई सिद्धा का दक्षिणपंथी रुझान वाला होना। मगर असल में वजह यह थी कि गौड़ा अपनी राजनीतिक जमीन पर ऐसी पिछड़ी जाति के नेता को पनपने नहीं देना चाहते थे जो उनके दरबार में हाजिरी न लगाता हो। जो भी हो, सिद्धा का टिकट कटा। वो मायूस होकर अब्दुल नजीर साहब के पास लौटे। सिद्धा उन्हें अपना राजनीतिक गुरु मानते थे और नजीर के कहने पर उन्होंने मैसूर के चामुंडेश्वरी सीट से निर्दलीय पर्चा भरा। पर्चा भरने के बाद चुनाव की तैयारी में लगे वो। अब तक वो किसानों के वकील के तौर पर जनता में काफी लोकप्रिय हो चुके थे। उन्होंने Congress के जयदेव राजे उर्स को 3000 के मार्जिन से पटकनी दे दी। इसी तरह उन्नीस सौ तिरासी के चुनाव के नतीजों में त्रिशंकु विधानसभा खड़ी थी। पिचानवे सीट के साथ जनता पार्टी सबसे बड़ी सियासी तंजीम थी। उसको बहुमत के लिए 18 विधायकों की दरकार थी। सीपीआई और सीपीएम के तीन-तीन विधायकों ने जनता पार्टी को समर्थन दे दिया और इस तरह गिनती पहुंची 101 पर। इस चुनाव में 22 निर्दलीय उम्मीदवार चुनाव जीत गए थे। इनमें से अधिकतर ने जनता पार्टी को समर्थन दिया और रामकृष्ण हेगड़े Karnataka के मुख्यमंत्री बने। उनकी सरकार को समर्थन देने वाले निर्दलीय विधायकों में siddaramaiah भी थे। रामकृष्ण हेगड़े ने उन्हें कन्नड़ भाषा को फर्स्ट लैंग्वेज के तौर पर लागू करने के लिए बनी समिति का अध्यक्ष बनाया और ये सत्ता के गलियारे में उनका पहला कदम हुआ। siddaramaiah के आगे के सफर को जानने से पहले Karnataka की राजनीति के कद्दावर नेता के एक दावे को सुन लेना चाहिए। 10 फरवरी 2018 प्रेस से बात करते हुए Karnataka की राजनीति के पितामह एच डी Deve Gowda गुस्से से भरे हुए थे। उनकी शिकायत थी कि 3 दिन पहले श्री श्रावण बेलगोला में हुए महाभिषेक के दौरान siddaramaiah तहजीब भूल गए। Karnataka के मुख्यमंत्री ने उन्हें उद्घाटन समारोह के दौरान बोलने का मौका नहीं दिया। इस पर नाराजगी जताते हुए Deve Gowda ने कहा, siddaramaiah ओछे आदमी हैं, उनको राजनीति में आगे बढ़ाना मेरे जीवन की सबसे बड़ी भूल थी। Deve Gowda का यह बयान अगले दिन अखबारों की सुर्खी बन चुका था। siddaramaiah ने इस बयान का जवाब देने के लिए 2 महीने का इंतजार किया। 7 मई 2018 को बेंगलुरु प्रेस क्लब में मीडिया से बातचीत करते हुए उन्होंने Deve Gowda के दावों को खारिज किया। सिद्धा ने कहा, एस आर बोम्मई, रामकृष्ण हेगड़े और एमपी प्रकाश के सामूहिक नेतृत्व में जनता दल ने उन्नीस सौ चौरानवे का चुनाव जीता था। सिर्फ Deve Gowda उस जीत के जिम्मेदार नहीं हो सकते। हम सबकी मेहनत की वजह से वो मुख्यमंत्री बने और बाद में प्रधानमंत्री। मुझे सियासत में आगे बढ़ाने के लिए Deve Gowda ने कोई प्रयास नहीं किया। ये रामकृष्ण हेगड़े थे जिन्होंने मेरी योग्यता को पहचाना और मुझे सियासत में आगे बढ़ने का मौका दिया। आंकड़े न तो सिद्धा के दावे को पूरी तरह से ठीक ठहराते हैं और ना ही Deve Gowda के। उन्नीस सौ तिरासी में सिद्धा अपना पहला निर्दलीय चुनाव लड़े थे। उन्नीस सौ पिचासी के विधानसभा चुनाव के वक्त वो जनता पार्टी में आ गए थे। इस चुनाव में रामकृष्ण हेगड़े के नेतृत्व में जनता पार्टी 135 सीटें जीती थी। हेगड़े ने दूसरी बार जीत कर आए सिद्धा को अपने मंत्रिमंडल में जगह दी। उन्हें कृषि महकमा सौंपा गया। इसके बाद बोम्मई सरकार में भी वो मंत्री रहे। यहां सिद्धा का यह दावा सही लगता है कि हेगड़े ने उन्हें आगे बढ़ने में काफी मदद की, लेकिन ये सिक्के का एक पहलू है। उन्नीस सौ चौरानवे में Deve Gowda Karnataka के जनता दल की सदारत कर रहे थे। उस वक्त जनता दल में दो खेमे साफ दिखते थे। पहला खेमा Deve Gowda का था और दूसरा रामकृष्ण हेगड़े का। इस समय तक सिद्धा Deve Gowda के खेमे में जा चुके थे। उन्नीस सौ चौरानवे के चुनाव में जनता दल को मिली 115 सीटें। पूर्ण बहुमत मिलने के बाद जनता दल में मुख्यमंत्री पद के लिए घमासान शुरू हुआ। आखिरकार हरकिशन सिंह सुरजीत और बीजू पटनायक की मध्यस्थता में Deve Gowda को सूबे का नया मुख्यमंत्री बनाया गया। ये रामकृष्ण हेगड़े के राजनीतिक अवसान की शुरुआत मानी गई। उन्नीस सौ चौरानवे में मुख्यमंत्री Deve Gowda ने सिद्धा को बतौर वित्त मंत्री अपने कैबिनेट में जगह दी। सिद्धा इस समय तक Deve Gowda के सबसे भरोसेमंद लेफ्टिनेंट बने। उन्नीस सौ छियानवे में एक नाटकीय घटनाक्रम के चलते Deve Gowda के भाग का चीका फूटा। ज्योति बसु के पैर पीछे खींचने के बाद उन्हें प्रधानमंत्री की कुर्सी मिली और Deve Gowda के Karnataka छोड़ते ही वहां सत्ता के लिए नए सिरे से संघर्ष शुरू हुआ। Deve Gowda चाहते थे कि उनके जाने के बाद Karnataka की बागडोर उनके किसी भरोसेमंद सिपह सालार को ही मिले। सियासत में उम्र खपा चुके थे Deve Gowda और जानते थे कि वो जिस सरकार के प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं वो पांच साल नहीं चलेगी। ऐसे में उन्हें Karnataka में अपनी वापसी के लिए दरवाजे खोलकर रखने थे। इधर रामकृष्ण हेगड़े का कहना था कि प्रधानमंत्री की कुर्सी के बदले में Deve Gowda को Karnataka की कुर्सी का बलिदान करना चाहिए। उन्नीस सौ छियानवे की मई का आखिरी सप्ताह जनता दल और संयुक्त मोर्चे के लिए बड़े तनाव में बीता। एक जून को अटल बिहारी वाजपेयी को अपना बहुमत साबित करना था। Deve Gowda संयुक्त मोर्चे के नेता चुने जा चुके थे और वाजपेयी के तख्त से उतरने की राह देख ही रहे थे। इधर Karnataka में उनके वारिस को लेकर घमासान चल रहा था। सरकार बनने से पहले जनता दल किसी किस्म की फूट को भुगतने की स्थिति में नहीं था। उन्नीस सौ चौरानवे में विधानसभा चुनाव में कुल चौंतीस लिंगायत विधायक जनता दल के खाते में आए। इन विधायकों का आरोप था कि वोक्कलिगा समुदाय से आने वाले Deve Gowda उनके और उनके समुदाय के साथ भेदभाव कर रहे हैं। जे एच पटेल को मुख्यमंत्री बनाने के लिए रामकृष्ण हेगड़े का गुट यही तर्क दे रहा था। इधर Deve Gowda siddaramaiah के नाम के पीछे जोर लगाए हुए थे। वो कुर्बा समुदाय से आते थे और सामाजिक न्याय के नाम पर Deve Gowda उनकी दावेदारी को जायज ठहरा रहे थे। अब सीन ये था कि जे एच पटेल और siddaramaiah के अलावा और भी कई दावेदार थे मुख्यमंत्री की दौड़ में। Deve Gowda सरकार के गृह मंत्री पीजीआर सिंधिया, कृषि मंत्री सी बायरेगौड़ा, उद्योग मंत्री आर वी देशपांडे, ये सब खम ठोक रहे थे। हालांकि असल मुकाबला सिद्धा और जे एच पटेल के बीच में ही था और ये सब जानते भी थे। Deve Gowda अपने खेमे की जीत के लिए निश्चिंत थे। 115 में से 80 के करीब विधायक सिद्धा के नाम पर राजी बताए गए। तब 29 मई 1996 का दिन आया। Karnataka में सत्ता हस्तांतरण को शांति से निपटाने के लिए शरद यादव को दिल्ली से Karnataka भेजा गया। अगले दिन जनता दल के विधायक दल की मीटिंग बुलाई गई। Deve Gowda पहले से तैयारी करके बैठे हुए थे और जनता दल के ज्यादातर विधायक उनके खेमे में थे भी। ऐसे में सिद्धा का मुख्यमंत्री चुना जाना तय माना जा रहा था। सुबह 11 बजे शुरू हुई मीटिंग उम्मीद के मुताबिक हंगामा खेज रही। Deve Gowda लगातार इस बात पर जोर दे रहे थे कि मुख्यमंत्री के नाम पर वोटिंग करवानी चाहिए। रामकृष्ण हेगड़े का खेमा इस बात के लिए राजी नहीं था। हो हल्ले के बीच 5 घंटे चली बैठक में तय हुआ कि इस मसले को सुलझाने के लिए एक 5 सदस्यीय कमेटी बनानी चाहिए। Deve Gowda, रामकृष्ण हेगड़े, एस आर बोम्मई, प्रदेश जनता दल के अध्यक्ष सी एम इब्राहिम और उनके अलावा शरद यादव को इस समिति का सदस्य बनाया गया। इस कमेटी में भी Deve Gowda वोटिंग का राग अलापते ही रहे। आखिरकार रामकृष्ण हेगड़े ने उनके सामने पार्टी तोड़ने की धमकी दे दी। Deve Gowda अब नाजुक दो राहे पे खड़े थे। हेगड़े अगर 34 लिंगायत विधायकों के साथ वाकई जनता दल से अलग हो जाते तो ना सिर्फ उनके प्रधानमंत्री पद की दावेदारी संकट में आ जाती, बल्कि वो सूबे में मुख्यमंत्री बने रहने के काबिल भी नहीं रह जाते। वो siddaramaiah के लिए अपनी प्रधानमंत्री की कुर्सी दांव पर नहीं लगाना चाहते थे। आखिर में उन्हें जे एच पटेल के नाम पर राजी होना ही पड़ा। इस तरह एक बार पत्ता कटा siddaramaiah का। जे एच पटेल के नाम पर आम सहमति बनने के बाद कमेटी ने सिद्धा को मीटिंग में हाजिर होने के लिए कहा। 80 से ज्यादा विधायकों का समर्थन खीसे में डाले सिद्धा खुशखबरी सुनने के मूड से पहुंचे थे और वहां जाकर उन्होंने पाया कि उनके मेंटर Deve Gowda का ही सुर बदल गया। रामकृष्ण हेगड़े ने उन्हें सपाट शब्दों में कहा कि उनके पास मुख्यमंत्री बनने के लिए काफी उम्र अभी बाकी है, वो इस सरकार में उप मुख्यमंत्री का पद लेकर खुश रहें और सीएम पद के लिए अपनी बारी आने का इंतजार करें। 1996 में मौका चूकने के बाद siddaramaiah अपनी बारी का इंतजार करते रहे। इस दौरान उन्होंने Deve Gowda का भरोसा नहीं खोया। 1999 में Karnataka की जनता दल में टूट हुई। जे एच पटेल, नीतीश कुमार और शरद यादव की जनता दल यूनाइटेड से जा मिले और बीजेपी के साथ गठबंधन में चले गए। बीजेपी के विरोध में खड़े हुए Deve Gowda ने अपने हिस्से आई पार्टी का नाम रखा जनता दल सेक्युलर जेडीएस। सिद्धा इस नाजुक मौके पर Deve Gowda के साथ खड़े रहे। 2004 के Karnataka विधानसभा चुनाव में जनादेश त्रिशंकु रहा। बीजेपी 79 सीटों के साथ सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी और 65 सीटों के साथ Congress दूसरे नंबर पर रही। 58 सीटों के साथ सत्ता की चाबी जेडीएस के हाथ में आई। चुनाव के बाद जनता दल और Congress के बीच सेकुलरिज्म के नाम पर समझौता हुआ और सत्ता का बंटवारा हुआ तब के महाराष्ट्र मॉडल पर। इसके तहत मुख्यमंत्री की कुर्सी Congress के पास रहने वाली थी और दूसरे बड़े मंत्रालय जेडीएस के पास जाने थे।
धर्म सिंह Congress की तरफ से मुख्यमंत्री बने और सिद्धा को जेडीएस के खाते से उप मुख्यमंत्री बनाया गया। Deve Gowda परिवार का सियासी रसूख बनाए रखने के लिए उनके बड़े बेटे एच डी रवन्ना को पीडब्ल्यूडी और सिंचाई विभाग की कमान दी गई। लेकिन ये दौर नए नायकों के उभरने का था। Deve Gowda के छोटे बेटे एच डी कुमारा स्वामी को भी विधायक होने के बावजूद धर्म सिंह के मंत्रिमंडल में कोई जगह नहीं मिली। इसके बजाय उन्हें क्या काम दिया गया कि आप पार्टी का काम देखिए। कुमारा स्वामी ने एक साल के भीतर जेडीएस के संगठन पर मजबूत पकड़ बनाई, आपदा में अवसर खोज लिया। इस दौरान उनकी नजर उप मुख्यमंत्री के पद पर लगी रही, जहां बैठे थे siddaramaiah. धीरे धीरे उन्होंने सिद्धा के नट कसने शुरू किए। वो पार्टी दफ्तर में बैठे रहते, सिद्धा के मंत्रालयों से जुड़े प्रस्ताव पास कर देते और उन्हें लागू करने के लिए फॉरवर्ड भी कर देते। siddaramaiah ऑब्वियसली अपने काम में इस दखल को बर्दाश्त करने के मूड में नहीं थे। उन्होंने कुमारा स्वामी की बातों को सुना अनसुना करना शुरू किया। कुमारा स्वामी और siddaramaiah के बीच टकराव समय के साथ बढ़ा। siddaramaiah को उम्मीद थी कि Deve Gowda अपने बेटे की तरफ से की जा रही ज्यादती को, गुस्ताखी को बंद करवाएंगे, लेकिन इसके उलट वो चुपचाप इस खटपट को देखते रहे। आखिरकार siddaramaiah ने बगावत का मन बनाया। 25 जुलाई को हुबली जिले में अहिंदा रैली थी। अल्पसंख्यक, पिछड़े और दलितों के सियासी गठजोड़ को कन्नड़ा में अहिंदा के नाम से जाना जाता है। इस रैली में लगे बैनर खुले तौर पर बगावत का ऐलान कर रहे थे। पीले रंग के इन बैनरों पर कन्नड़ में लिखा हुआ था, अंडू देवराज अर्स इंडू siddaramaiah. इसका हिंदी तर्जुमा इस तरह से होता है कि तब देवराज अर्स, अब siddaramaiah. अब siddaramaiah के इस कदम ने Deve Gowda को डाल दिया चिंता में। उन्होंने सिद्धा के सफाई की योजना बनानी शुरू की। 3 अगस्त 2005 को siddaramaiah को जनता दल के विधायक दल के नेता के पद से हटाया गया। एमपी प्रकाश उनकी जगह पे आए और इसके 2 दिन बाद पार्टी विरोधी गतिविधि, जैसा आज भी चलता है, इस आरोप में siddaramaiah की प्राथमिक सदस्यता को ही रद्द कर दिया गया। siddaramaiah ने अपनी राजनीति की शुरुआत Congress के विरोध से शुरू की थी। वो सूबे में 2 दशक तक Congress के सबसे सख्त आलोचकों में से एक थे। उनको जेडीएस से निकाले जाने के तुरंत बाद अहिंदा समुदाय ने प्रदर्शन शुरू कर दिया। मैसूर इलाके में कई जगह प्रदर्शन हिंसक हुआ और 20 से ज्यादा सरकारी बसों में आग लगाई गई। कई जगह पुलिस फायरिंग हुई। इधर siddaramaiah की जबान गोली दाग रही थी। उन्होंने Deve Gowda पर आरोपों की झड़ी लगाई। siddaramaiah का कहना था कि Congress के साथ गठबंधन के दौरान Deve Gowda ने मुख्यमंत्री की कुर्सी पर सिर्फ इसलिए समझौता कर लिया क्योंकि Deve Gowda उन्हें इस कुर्सी से दूर रखना चाहते थे। उनका दूसरा आरोप था कि Deve Gowda अपने बेटे कुमारा स्वामी को आगे बढ़ाने के लिए उनका पत्ता काट रहे हैं। अक्टूबर 2005 आया। इसके बाद siddaramaiah जेडीएस के खिलाफ दूसरी बड़ी बगावत को अंजाम देने जा रहे थे। उन्होंने सी के इब्राहिम, बी आर पाटिल, सी नरसिम्हप्पा को अपने खेमे में मिलाया और जेडीएस से अलग चले गए। उन्होंने अपनी पार्टी का नाम रखा अखिल भारतीय प्रगतिशील जनता दल। Congress ये ना, Karnataka ये नाम पहले भी सुन चुका था। 2002 में रामकृष्ण हेगड़े और एस आर बोम्मई ने इसी नाम से एक पार्टी बनाई थी। ये पार्टी 2004 के लोकसभा चुनाव से पहले जेडीयू से मिल गई थी। उस समय धर्म सिंह सूबे के मुख्यमंत्री हुआ करते थे। जेडीएस और Congress का गठबंधन सत्ता में था। धर्म सिंह भी अंदरूनी तौर पर कुमारा स्वामी की सरकार में दखलंदाजी से परेशान ही थे और दिसंबर 2005 में सूबे में पंचायत चुनाव हुए तो मौका मिला उन्हें। इस चुनाव में Congress ने कई जगहों पर siddaramaiah की प्रगतिशील जनता दल का समर्थन कर दिया और इसके दो महीने के भीतर ही एच डी कुमारा स्वामी ने औचक तरीके से Congress से समर्थन वापस लिया, बीजेपी के साथ गए और खुद बन गए सीएम। जेडीएस और बीजेपी का गठबंधन सिद्धा के लिए मौका बनकर आया। 2006 की शुरुआत में उन्हें समझ में आ गया था कि अपनी पार्टी का प्रयोग बनाना बहुत ज्यादा समझदारी वाला आइडिया है नहीं। 21 जुलाई 2006 को जैसे ही उन्होंने दिल्ली के लिए उड़ान भरी, Karnataka में कयासबाजी शुरू हुई। 22 जुलाई 2006 आया, siddaramaiah Congress के राष्ट्रीय कार्यालय पहुंचे। यहाँ उन्हें Congress की प्राथमिक सदस्यता लेनी थी और इस मौके पर सोनिया गांधी स्वयं उनके सियासी रसूख की गवाही देते हुए मौजूद थीं। Congress की सदस्यता लेने के बाद siddaramaiah ने कहा, मैंने बिना किसी शर्त के Congress की सदस्यता ग्रहण कर ली है। मेरा मकसद Karnataka में चल रही जेडीएस और बीजेपी की अनैतिक गठबंधन वाली सरकार को पटखनी देना है, लेकिन मैं ये नहीं कहूंगा कि मेरी कोई महत्वाकांक्षा नहीं है। राजनीति में हर कोई कुछ न कुछ बनने आता है, हम लोग सन्यासी नहीं हैं। siddaramaiah ये बयान दे रहे थे और उनके बगल में खड़े थे मल्लिकार्जुन खड़गे, एच के पाटिल और धर्म सिंह जैसे कई कद्दावर कांग्रेसी नेता। सिद्धा Congress में नए सिरे से खेमेबाजी का संकट अपने साथ लेकर आ गए। 2008 में Congress कहने को धर्म सिंह के नेतृत्व में लड़ रही थी, लेकिन असल कमान थी siddaramaiah के हाथ में। दो दो गठबंधन तोड़ चुकी जेडीएस की विश्वसनीयता संकट में ही थी। सिद्धा ने जेडीएस को उनके गढ़ में जाकर चुनौती दी। धर्म सिंह हैदराबाद Karnataka इलाके के बड़े नेता थे, वो इस इलाके में Congress को मजबूत करने में जुटे हुए थे। 2008 की मई में हुए विधानसभा चुनाव में Congress का प्रदर्शन काफी सुधरा। उसे पिछले चुनाव के मुकाबले 15 सीटें ज्यादा मिली। कुल 80 विधायकों के साथ वोट शेयर के लिहाज से वो सूबे की सबसे बड़ी पार्टी बनी। हालांकि त्रिकोणीय मुकाबले के चलते बीजेपी 110 सीटें जीतने में कामयाब हुई। 2009 के लोकसभा चुनाव में Karnataka से Congress के लिए हताशा करने वाले रुझान आए। उससे 28 में से महज 6 सीटें मिली, लेकिन siddaramaiah इन परिणामों से खुशी थे। इन 6 कांग्रेसी सांसदों में से 2 ऐसे थे जो सूबे में उनके वर्चस्व को सीधे चुनौती देते थे। पहले थे पूर्व मुख्यमंत्री धर्म सिंह, जो बीदर सीट से चुनाव जीतकर दिल्ली की राह पकड़ चुके थे, और दूसरे थे मल्लिकार्जुन खड़गे, जिन्होंने गुलबर्गा सीट से दर्ज की थी। ये भी दिल्ली की राजनीति में। एस एम कृष्णा को आलाकमान राज्यसभा के रास्ते 2008 में दिल्ली बुला चुकी थी और सिद्धा के सामने सूबे में अब सिर्फ एक चुनौती बची थी, जिसका नाम था DK Shivkumar. पार्टी ने उन्हें कार्यकारी अध्यक्ष बनाकर रखा हुआ था। 2013 के विधानसभा चुनाव सिद्धा के लिए सुनहरा मौका थे। उन्होंने पूरे चुनाव के दौरान इस बात को बार-बार दोहराया कि ये उनका आखिरी चुनाव है। बीजेपी ने Karnataka को 2008 से 2013 के बीच 3 मुख्यमंत्री दे दिए थे। येदियुरप्पा बीजेपी से अलग होकर अपनी पार्टी बना चुके थे।
इस चुनाव में Congress 122 सीटें जीतने में कामयाब रही। Congress चुनाव से पहले ही उन्हें मुख्यमंत्री पद का उम्मीदवार घोषित कर चुकी थी। ऐसे में विधायक दल के नेता के तौर पर उनका चुनाव एक औपचारिकता ही थी और वो पूरी भी हुई। 13 मई 2013 को उन्होंने Karnataka के नए मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ ली। पहली बार पांच साल का कार्यकाल बिना रुकावट के पूरा किया। पूरे 40 साल बाद Karnataka में ऐसा हुआ था। Karnataka में देवराज अर्स के बाद सिद्धा दूसरे मुख्यमंत्री थे जिन्होंने पांच साल का कार्यकाल पूरा किया था। Congress पांच साल बाद फिर से सरकार में आई, लेकिन siddaramaiah की पुरानी पार्टी यानी जेडीएस के साथ गठबंधन में मुख्यमंत्री कोई और बना। फिर एक साल बाद बीजेपी ने दल बदल के जरिए सत्ता हथिया ली और siddaramaiah राज्य विधानसभा में विपक्ष के नेता बने। siddaramaiah के बारे में कहा जाता है कि वो मास लीडर हैं और उनका वोट बैंक सिर्फ अपनी जाति तक सीमित नहीं है, दूसरी जातियों और समुदायों में भी अच्छी पकड़ मानी जाती है। हालांकि इन सब के बावजूद पिछले चुनाव में उन्होंने दो सीटों से चुनाव लड़ा था। अपनी पारंपरिक सीट चामुंडेश्वरी से वो हार भी गए थे, लेकिन बादामी सीट पर उन्हें जीत मिली थी। इस बार का चुनाव उन्होंने वरुणा से लड़ा और अच्छे मार्जिन से जीता भी। तो ये था siddaramaiah का राजनीतिक सफर। ये स्टोरी आपके लिए इंडिया टुडे के रिपोर्टर विनय सुल्तान ने लिखी थी और मैंने यानी निखिल ने आपके सामने इसे प्रस्तुत किया था। देखते रहिए The Lallantop.